Hi guys, welcome to Diploma Solution. अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल का सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि हम इस चैनल पे लेके आते हैं MSBTE updates, tips and tricks और all study material. So guys, जैसे कि आप सबको पता ही है कि MSBTE winter 2022 की जो एग्जाम है वो स्टार्ट होने वाली है। सो, बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट है कि सर किस तरीके से प्रिपरेशन स्टार्ट करें, कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हमें करने चाहिए। सो गाइज, वही आज हम लेके आए हैं आपके लिए important practice question for MSBTE exam. So guys, अगर आपको digital technique and microprocessor के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चाहिए रहेंगे तो Google पे जाके सर्च कीजिए Diploma Solution, आपको फर्स्ट ही वेबसाइट मिल जाएगी, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। सो, कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सो, आपको यहाँ पे दिख रहा है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सेक्शन। सो, जैसे कि यहाँ पे स्टडी मटेरियल भी अवेलेबल है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी है। तो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में आप देख सकते हो कि digital technique and microprocessor important questions. So जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो लिस्ट डाउन हो चुके हैं। सो मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपके बेस है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पे, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर और बहुत बार पूछे गए जो क्वेश्चन है, जो फ्रीक्वेंटली बहुत बार पूछे गए हुए क्वेश्चन है उसके ऊपर। इसके हेल्प से आप इजीली पास हो सकते हो और अच्छे से अच्छा मार्क्स भी स्कोर कर सकते हो अगर आपने सिलेबस अच्छे तरीके से पढ़ा है और ये क्वेश्चंस अगर आपने अच्छे तरीके से किए हैं तो आप अच्छे तरीके से जो है <clears throat> वो क्वेश्चंस को है वो अटेम्प्ट कर सकते हो और अच्छा मार्क्स है वो स्कोर कर सकते हो। <clears throat> सो, बढ़ते हैं क्वेश्चंस के तरफ। तो question number one, attempt any five. So इसमें कौन कौन से टाइप्स के क्वेश्चंस जो है वो आते हैं, सो, वही आज हम देखते हैं। सो वीडियो स्टार्ट होने से पहले मैं बताना चाहता हूँ कि जो येलो मार्क किए हुए जो क्वेश्चन है और जो स्टार मार्क किए हुए जो क्वेश्चन है वो रिपीटेड क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट टॉपिक के बेसिस के ऊपर ये क्वेश्चन है। सो इन येलो कलर किए हुए जो क्वेश्चन है, हाईलाइट किए हुए जो क्वेश्चन है, उनको आपको हंड्रेड परसेंट अच्छे तरीके से जो है वो पढ़ने हैं। सो बढ़ते हैं क्वेश्चंस के तरफ। तो draw symbol and write truth table of X or gate. So X or gate के बारे में आपको सिंबल बनाना है और ट्रूथ टेबल बनाना है। सो, एक बार बताना चाहता हूँ कि जितने भी गेट्स है, जैसे कि बेसिक गेट्स, यूनिवर्सल गेट्स, जितने भी टाइप्स के गेट्स है, आपको सभी गेट्स से उसका सिंबल है वो पता होना चाहिए, किस तरीके से सिंबल है वो ड्रॉ करते हैं, क्या उसका फॉर्मूला है और किस तरीके से उसका ट्रूथ टेबल है वो बनाते हैं, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि गेट से रिलेटेड आपको थ्री फोर क्वेश्चंस तो एग्जाम में आते ही आते हैं।
तो इसके लिए आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक से गेट्स रिलेटेड और De Morgan theorem related. So gates के बारे में अच्छे से पढ़ी, पढ़ाई कीजिए। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है define terms min term and max term. So min term और मैक्स टर्म का जो डेफिनेशन है वो भी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में आता है उसके बाद में आता है J K flip flop with its truth table. तो जितने भी टाइप्स, तो जितने भी फ्लिप फ्लॉप के टाइप्स है वो आपको अच्छे तरीके से करने हैं और सिंबल और ट्रूथ टेबल भी आपको अच्छे तरीके से करने हैं। उसके बाद में इंपॉर्टेंट टॉपिक जो माइक्रो प्रोसेस के माइक्रो प्रोसेसर के पार्ट की तरफ से आता है वो है 8086 का pipelining, importance of pipelining in 8086 microprocessor. So ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको अच्छे तरीके से कीजिए। फिर नेक्स्ट है four application of digital circuits. उसके बाद में define the terms of physical address, effective address. उसके बाद में है कि addition of 16 bit hexadecimal, no carry, division of 8 bit, rotate of BL by 4 bit, logical and operation AX and BX. उसके बाद में function linker and debugger, two boolean laws, define bit and nibble, convert into the equivalent binary number. जो आपको कुछ भी कन्वर्ट दिए रहेंगे, नंबर्स दिए रहेंगे, उसको आपको या फिर बाइनरी में कन्वर्ट करना होगा, या फिर ऑक्टल में कन्वर्ट करना होगा, या फिर हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना होगा। उसके बाद में आता है K map format, gray code, ASCII code के आस्की कोड की applications, principle of multiplexer, multiplexer, demultiplexer, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके डायग्राम और किस तरीके से रहता है वो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद में है draw the circuit at one bit memory cell. उसके बाद में क्वेश्चन नंबर टू में है जो कि मैंने आपको बताया कि जो कन्वर्जन का जो टाइप है वो बहुत बार पूछा जाता है, जैसे कि जो आपका डायग्राम है, जो ऑक्टल है, उसको आपको हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है। उसके बाद में आता है min term into standard POS. So ये फॉर्मूला बेसिस पे जो क्वेश्चन है वो आपको करना है। उसके बाद में जैसे कि मैंने बोला कि फ्लिप फ्लॉप के सभी टाइप्स और सभी जो सिंबल्स और ट्रूथ टेबल है आपको पता होना चाहिए। सो उसी के बारे में एक क्वेश्चन है, draw symbol with truth table flip flop, जैसे कि क्लॉक, आर एस फ्लिप फ्लॉप और टी फ्लिप फ्लॉप के बारे में। उसके बाद में है प्रूव करना है ए को। उसके बाद में minimise the following function using K map. उसके बाद में है binary subtraction using two's complement, आपको सब्सट्रैक्शन परफॉर्म करना है। बाद में बुलियन एक्सप्रेशन है। उसके बाद में वंस कॉम्प्लीमेंट, टूज कॉम्प्लीमेंट आपका है, सब्सट्रैक्ट करना है वंस कॉम्प्लीमेंट में। उसके बाद में एसओपीज का इक्वेशन है और पीओएस का इक्वेशन है, सो वो आपका है। जैसे कि मैंने कहा स्टार्टिंग में कि आपको गेट्स रिलेटेड बहुत ज्यादा क्वेश्चन से आते हैं, जैसे कि third four three four question आते ही है, सो वही क्वेश्चन है यहाँ पे।
Implement OR gate and NOT gate using universal NAND. तो इसका डायग्राम सिंबल आपको बनाना होगा, एक्सप्रेशन बनाने होंगे। उसके बाद में आता है आपका 8 बिट एंड 16 बिट डेटा। उसके बाद में है draw waves and positive negative edges trigger in the two situation of triggering. उसके बाद में है के मैप्स आपको बनाना है। के मैप्स के भी सम से वो इंपॉर्टेंट है। जैसे कि बोला मैंने कि आपको गेट्स के बारे में अच्छे तरीके से पढ़ाई करना है और गेट्स के बाद में आपको जो मिन टर्म मैक्स टर्म है वो आपको पता होना चाहिए। S O P, P O S, K map ये क्या रहता है वो आपको पता होना चाहिए। जो नंबर कन्वर्जन है वो binary to decimal, binary to hexadecimal, so वो सब जो नंबर्स का कन्वर्जन है वो आपको पता होना चाहिए। सो आप इजी तरीके से कर सकते हो। और उसके बाद में जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो 8086 का, जो कि है पिन डायग्राम बेसिस के ऊपर, आर्किटेक्चर के बेसिस के ऊपर, पाइपलाइनिंग के बेसिस के ऊपर और एड्रेसिंग मोड्स के बेसिस के ऊपर। सो वही क्वेश्चन है कि एड्रेसिंग मोड्स आपको बताने हैं। उसके बाद में है minimize the expression and draw logic circuit using basic gates. और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट डिफरेंस बिटवीन जो एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है वो है compare combinational and sequential circuit. So combinational circuit क्या रहता है वो आपको पता होना चाहिए, सीक्वेंशियल सर्किट क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद में और एक डिफरेंस है वो आता है, वो है डिफरेंस बिटवीन आर आई एस सी और C I C S S C, C I S C. So ये जो दो डिफरेंस है वो आपको अच्छे तरीके से करने हैं। कंपेयर कॉम्बिनेशनल सीक्वेंशियल सर्किट और आर आई एस सी और सी आई एस सी का डिफरेंस। उसके बाद में आता है मल्टीप्लेक्सर, क्या सिक्सटीन बाय वन मल्टीप्लेक्सर क्या रहता है, फोर बाय वन मल्टीप्लेक्सर क्या रहता है, उसका डायग्राम और वो सब है आपको अच्छे तरीके से आना चाहिए। और कंसेप्ट ऑफ पाइपलाइनिंग, पाइपलाइनिंग क्या रहता है वो भी आपको पता होना चाहिए। उसके बाद में है explain the concept of physical address calculation with suitable diagram. So physical address के बारे में आपको बताना है। उसके बाद में है डी मॉर्गन थ्योरम, जो कि दो डी मॉर्गन थ्योरम्स रहते हैं और उसका एक सिंबल डायग्राम है वो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद में है describe race around condition in JK flip flop और फ्लैग रजिस्टर और सेगमेंट रजिस्टर। सो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो आपको अच्छे तरीके से करना है। उसके बाद में आता है write an algorithm of 8086 assembly language program to find the average of 5 employees of silicon system, assume 4 digit. आपको इस तरीके से जो है वो प्रोग्राम भी पूछे जा सकते हैं <clears throat> microprocessor में।
असेंबली लैंग्वेज रिलेटेड। उसके बाद में ये एक आपको डायग्राम दिया रहेगा, उसका एक्सप्रेशन है वो आपको बताना है। तो कुछ इस तरीके से डायग्राम रहेगा। सो उसके अलग-अलग डायग्राम्स भी दे सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे नैंड गेट यूज किया है, <clears throat> अलग-अलग गेट से वो यूज किए हैं, तो वही गेट्स यूज करके अलग डायग्राम भी दे सकते हैं। तो आपको उसके ऊपर ज्यादा फोकस करना है। उसके बाद में आता है draw min mode configuration of 8086। So ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मिनिमम मोड क्या रहता है, मैक्सिमम मोड क्या रहता है, सो वो हाईलाइट किया हुआ है, और एड्रेसिंग मोड्स भी क्या रहते हैं। सो जैसे कि यहाँ पे स्टार मेंशन किया हुआ है, सो हाईलाइट कहना रह गया पर स्टार मार्क किया हुआ है। सो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 के तरफ। Draw architecture block diagram of 8086 microprocessor and functions. So जैसे कि मैंने कहा कि 8086 का आपको सब करना है, pipelining, addressing modes, pin diagram और आर्किटेक्चर 8086 का। बाद में आपका फुल एडर क्या रहता है, हाफ एडर क्या रहता है, वो भी आपको पता होना चाहिए, के मैप का भी पता होना चाहिए। सो वही उसी के बारे में है, design full adder using K map, draw logical circuit using basic gates with truth diagram. उसके बाद में है असेंबली लैंग्वेज यूज करके आपका फैक्टोरियल नंबर बना सक-, बनाना पड़ता है, फैक्टोरियल नंबर का एक <clears throat> प्रोग्राम लिखना पड़ता है, या फिर आपको लार्जेस्ट नंबर या फिर स्मॉलेस्ट नंबर आपको सर्च करना है। उसके बाद में जो है define the terms respect digital to ICs, propagation delay क्या होता है, fan in fan out, power disassumption, noise margin, threshold voltage, वो क्या क्या रहते हैं, उसके बारे में भी क्वेश्चंस आपको आते हैं। उसके बाद में है describe the use of shift and rotate instruction as well as string instruction with the help of one relevant example of each. So ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम में आते हैं बहुत बार, जैसे कि मैंने स्टार मार्क किए हुए हैं। सो, इसी बेसिस के ऊपर आप, आप अगर अच्छे तरीके से स्टडी करते हो, अच्छे तरीके से फोकस करते हो कि किस किस टाइप्स के क्वेश्चन आते हैं, आपको पता चल ही गया रहेगा कि आपको सभी गेट से वो अच्छे तरीके से करने हैं, min term, max term, के मैप्स के जो सम्स है वो अच्छे तरीके से करने हैं। उसके बाद में फ्लिप फ्लॉप के जितने भी डायग्राम्स है, टाइप्स है, सिंबल्स है, वो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद में असेंबली लैंग्वेज के जो प्रोग्राम्स है वो एक दो प्रोग्राम्स आते हैं। बाद में 8086 का पिन डायग्राम, एड्रेसिंग मोड और आर्किटेक्चर और एक दो पॉइंट से वो भी बहुत बार आते हैं। तो आपको अच्छे तरीके से स्टडी करना है और अच्छे तरीके से मार्क्स स्कोर करके पास होना है इसके अंदर। सो, और सब्जेक्ट के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको इसी वेबसाइट के ऊपर मिल जाएँगे। सो, आपको दोस्तों के साथ शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। सो गाइज, अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए रहेंगे सभी ब्रांचेस के, तो आपको Google पे जाके सर्च करना है Diploma Solution.
जैसे ही आप Google पे सर्च करते हो Diploma Solution तो आपको फर्स्ट ही वेबसाइट मिल जाएगी। सो उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो कुछ ऐसे इस तरीके से जो इंटरफेस है वो ओपन हो जाएगा। सो, जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो कि सो, जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो कि कंप्यूटर आईटी के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो अपलोड कर दिए गए हैं और सभी के जो ब्रांचेस के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो अपलोड हो जाएंगे। और इस वेबसाइट के ऊपर Diploma Solution के वेबसाइट के ऊपर आपको जो सभी स्टडी मटेरियल्स है वो मिल जाएंगे। जैसे कि अगर आप MSBTE स्टडी मटेरियल के ऊपर क्लिक करते हो तो कुछ आपको सिलेबस, MSBTE के syllabus, books and notes, practical answer PDF, lab manuals answer PDF, CO IT program code, external viva questions, MCQ with answers, sample question paper, model answer paper और most important micro project and final year project. और आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए रहेंगे सभी ब्रांचेस के, तो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर क्लिक करना है। तो अभी आपको सभी ब्रांचेस को जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो आपको मिल जाएंगे। सो, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो कि जो भी क्वेश्चन को स्टार मार्क किए हुए हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि रिपीटेडली बहुत बार आ चुके हैं। जो भी हाईलाइटेड जो भी हाईलाइटेड क्वेश्चन है और बोल्ड किए हुए क्वेश्चंस जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उनको आपको जरूर करना चाहिए एग्जाम के अंदर।